चंदरबान आक्या विदायक ची तोड़कर, जिन्होंने मेरे फोन से डेटा चुराकर और उसे वाइरल किया कि आप सभापती पे दुशकरम का केस लगाओ, उन फोटो वीडियो को लेके इसने इस तरह से वाइरल किया जिससे हमारी समाजित प्रतिष्टा को बहुत थेस पहुचे है, उसने कुछ गुंड़े बेज दी है ये मेरे शेहर को हुआ क्या है, हरोर धुआ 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 क्यों है आजकल राजस्तान में जो हाल राजनिती है, उसे बया करने के लिए कभी कि ये दो लाइने ही खाब नहीं और जिस दुएं की हम बात कर रहे हैं, वो है गिर्टी राजनिती और गिर्टा राजनिताओं का इस तक जैसा आजकल चल रहा है, उससे तो यहीं लगता है कि जब तक आप किसी को गिराओगे नहीं, तब तक आपके आगे बढ़ने के चांस नहीं राजस्तान के नेताओं की बात करें तो कुछ ऐसा ही नजारा आने लगा है, अरोग प्रत्यारोग तक तो सब कुछ ठीक था लेकिन एक दूसरे की जट को सरयाम गिराना, एक दूसरे पर लांचन लगवाना, ये सब कुछ राजनिती का जरूरी हिस्सा हो गया है आज हम बात कर रहे हैं चित्ताओडगर की जहांके नगरपती पीशत सवापती संदीप शर्मा के साथ एक महिला के कुछ फोटो वाइरल किये जा रहे हैं इसमें खास बात ये है कि इस महिला ने चित्ताओडगर के ही विधायक चंद्रबान आख्या पर मॉबाइल से फोटो और वीडियो चुराने और एडिट करवाकर वाइरल करने के गंभीर आरोप लगाए हैं साथ ये महिला का आरोप है कि पहले आख्या ने महिला पर दवाव बनाए कि वे संदीप पर जूता दुश्कर्म का मामला दर्ज करवाए लेकिन जब बात नहीं बनी तो आख्या रेने रच डाली चित्ताओडगर की राजमिती को बदरंग करने की साजिए चलिए उस महिला की जुबानी ही आपको सुनाते हैं इस सच्चा ही क्या है चंद्रबान आक्या विदायक चितोरकर जिन्होंने मेरे फोन से डेटा चुरा कर और उसे वाइरल किये और मोनीका जैन दिलिव धाकर यह सब मिले हुए थे इन लोगों के साथ और 29 अगस्त और 31 अगस्त को इन्होंने मुझसे ट्राइवेट मिटिंग किये और आभी रिसोर्ट में पांच-पांच घंटे की मिटिंग थी जिस पर यह पूरा दबाव डाल रहे थे और कि आप सभापती पे दुशकरम का केस लगाओ और 31 अगस्त को इन्होंने मेरा फोन लिया मेरे फोन से डेटा चोरी किया हमारे जो परिवारिक फोटो थे उन फोटो वीडियो को लेके इसने इस तरह से वाइरल किया और करालिया पे इसने जो में मैं और मेरे हजबन को बंदग बनाखे रखा इस तो उन्तीस अगस्त और 31 अगस्त को जो कहा रहे हैं बार बार की दो बार में जन सुनवाई के लिए आई हूं ये एक बार भी प्रूफ करने कि मैं इनके पास कभ जन सुनवाई के लिए गई और 29 अगस्त और 31 अगस्त को यह अरावली रिसोर्ट में पाँच-पाँच घंडे की इनों ने मिटिंग की है, वहाँ पे यह दबाव डाल रहे थे मुझ पे, कि आप इस तरह से सभापती पर केस, दुश्करम का केस लगा, इसकी इस हरकत की वज़ा से मेरे मेरे पूरी फैमि कि आपको मरवाना चाते हैं, उसने कुछ गुंडे बेज दी है, यह बोलकर यह अपनी जो चंदरवान आकर अपनी खुद की प्राइवेट गाड़ी में हमें आकर आलिया में ले आए, और रात बर इनोंने वहाँ पे जबरदस्ती तो पहले साइन करवाई, और उसके बाद फिर यह उपर रूम में हमें इनोंने बंद कर दिया, और कंटीन्यू कभी दिलिब दह करो और कभी चंदरवान आकर खुद आकर कि एफ़ायर करो, वरना ऐसा-एसा हम फोटोज वाइरल कर देंगे, उस टाइम नेक्स टे फिर हम लोग कैसे भी एक बहाने ऐसे कि सिग्रेट तो उसके बाद भी इनकी बाद भी माने कि यह जो केस जूटा केस लगाने के लिए बोल रहे थे सभापती पे, वह नहीं किया तो इन लोगों ने इस तरह से यह वीडियो और फोटोज वाइरल कर दिये फॉन से डेटा चुड़ा किया, और फिर हम लोग पुली स्टेशन ग फिर भाजपा के साथ उनका विश्वास कम हुआ, वो भी तब जब भाजपा के प्रदेशा अद्यक्षित्वाडगर के सांसस शीपी जोशी थे, मगर आक्या को सीपी जोशी की तरक्ती हजम नहीं हुई और अदावत छेट डा दे, तो वहीं दूसरी और जिनके फोटो वी करने की साजिश रशने का शड्यंत रच डाला, यह हम नहीं, बलकि वह महिला कह रही है, जिनके फोटो को एडिट करके वाइरल किया गया, खेरब सवाल यह है कि जनता ने चित्वाडगर के विकास के लिए संदीब को कुर्सी दी, और पिर चंद्रवान आक्या को कुर्सी पिर चित्वाड का विकास छोड़ आक्या ऐसी घट्या राजमिती क्यों कर रहे हैं, इसका सवाल का जवाब शायद ही आक्या दे पाए, क्योंकि यह विवाद है विकास की रफ्तार में रोडा अटकाने का, आखिरकार क्यों ऐसा माहुल बन रहा है, क्यों विधायक चंद् आक्या पर कई बड़े सवाल खड़े कर दिये हैं, आप देखते रहे हैं दनगरी मीडिया नहों लालिक पर्वाद।